दिल्ली के सब्जी मंडी क्षेत्र के मलकागंज इलाके में मंगलवार को एक दर्दनाक हादसा हुआ, जिसमें एक बारह वर्षीय बच्ची की जान चली गई। घटना में एक dtc electric bus की चपेट में आने से बच्ची की मौत हो गई। हालाँकि जांच में सामने आया कि यह बस वास्तव में dtc की नहीं थी, बल्कि एक निजी बस थी, जिसे किलोमीटर आधारित अनुबंध पर चलाया जा रहा था। बस का चालक भी एक निजी ड्राइवर ही था। क्या बच्ची की जान बचाई जा सकती थी? जी हाँ, बच्ची को बचाया जा सकता था। सुबह के समय ही इस बस चालक को नियमों का उल्लंघन करते हुए देखा गया था, जब वह बिना सवारियां बिठाए और बस का डिस्प्ले बोर्ड बंद करके तेज रफ्तार से बस चला रहा था। अगर उसी समय उचित कार्रवाई की जाती तो शायद यह दुखद घटना ना घटती। किलोमीटर स्कीम पर सवाल। इस हादसे ने दिल्ली की सड़कों पर चल रही किलोमीटर स्कीम की बसों की सुरक्षा और विश्वसनीयता पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। इस स्कीम के तहत निजी मालिकों की बसों को dtc के साथ अनुबंधित कर प्रति किलोमीटर भुगतान किया जाता है और ड्राइवरों पर अधिक से अधिक दूरी तय करने का दबाव बनाया जाता है। इसी दबाव के कारण अक्सर ड्राइवर सवारियों को बिठाने और उतारने के लिए बस रोकने से बचते हैं, ताकि उनकी बस ज़्यादा से ज़्यादा चल सके और तय समय पर अपनी मंजिल तक पहुंच सके। इस घटना के बाद स्थानीय लोगों ने सड़कों पर जाम लगा दिया और आक्रोश में आकर बस में तोड़फोड़ कर, कर दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थिति को नियंत्रण किया, लेकिन हादसे के बाद लोगों का गुस्सा शांत नहीं हुआ। dtc की लाल और हरी बसें दिल्ली की सड़कों का एक अभिन्न हिस्सा रही हैं, लेकिन रिपोर्टों के मुताबिक दो दो हज़ार पच्चीस तक ये बसें पूरी तरह से बंद हो सकती हैं। इस घटना ने लोगों के बीच dtc की बसों की घटती संख्या पर चिंता बढ़ा दी है। अगर समय रहते सरकार ने इस दिशा में ठोस कदम नहीं उठाए तो निजी बसों की लापरवाही से और भी कई जानें जा सकती हैं। दिल्ली की भीड़-भाड़ भरी सड़कों पर बसें समय और ट्रैफिक को ध्यान पर रखकर चलानी चाहिए, ना कि निजी कंपनियों के लालच और अव्यवस्थित व्यवस्था के चलते लोगों की सुरक्षा खतरे में पड़ रही है।